हाय एवरीवन, मैं हूं आपका दोस्त Ram. C plus plus pointer की सीरीज में आज का अपना टॉपिक रहेगा कि Pointer Vs Array. Array और pointer में क्या-क्या रिलेशंस हैं, राइट। Array pointer के थ्रू Array को अपन एक्सेस करेंगे, उसके एलिमेंट मॉडिफाई करेंगे, उसके बाद में अपन जो Array का लेंथ है वो भी pointer के थ्रू कैलकुलेट करेंगे, जिसमें कि अपन जो pointer arithmetic का कॉन्सेप्ट था वो अपन अप्लाई करेंगे वहाँ पे। Pointer Notaion और Array Notaion दोनों मैं यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ। और Array Decay के बारे में मैं इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा आपको कि Array Decay क्या होता है, कब इसको अपन Array Decay होता है और कब नहीं होता है, राइट। और how, how can we avoid this Array Decay, तो ये भी अपन डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, राइट, इस वीडियो के अंदर। और बाद में लास्ट में अपन देखेंगे कि similarities and differences between array, array and pointers, right. Pointer और Array के बीच में क्या Similarities हैं और क्या क्या Differences हैं, ये सारा अपन डिटेल में with, with code example discuss करने वाले हैं इस वीडियो में। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपको जो Array और pointer का जो, अ, Relation है, राइट, और इससे रिलेटेड जितने भी आपके जो क्वेश्चंस बनते हैं इंटरव्यूज में या, अ, कॉम्पिटिटिव programming में, वो सारे आपके, अ, रिजॉल्व होने वाले हैं इस वीडियो के बाद में। So let's start the topic. तो सबसे पहले अपन बात करते हैं कि, अ, pointer क्या होता है, राइट। सो pointer क्या होता है, बेसिकली pointer क्या होता है, यहाँ पे समझिए आप कि pointer एक वेरिएबल होता है, राइट। Pointer का मैंने डेडिकेटेड वीडियोस बना रखे हैं pointer के बारे में, तो उस जो pointer की प्लेलिस्ट है C plus plus pointers, वहां से आप उनको एक्सेस कर सकते हो और वहां से उनको देख सकते हो। वहां पे डिटेल में डिस्कस किया हुआ है each and every concept of the related to the pointers, right. तो यहाँ पे बेसिकली ब्रीफली समझिए कि pointer क्या होता है, एक वेरिएबल होता है जो कि किसी दूसरे वेरिएबल का एड्रेस स्टोर करता है। यहाँ पे मैंने एक सिंपल वेरिएबल बनाया, राइट, इंट वेल, वेल इसका नाम हो जाएगा, इसका डेटा टाइप क्या हो जाएगा अपना, इंटीजर हो जाएगा, और इस वेरिएबल में अपन ने 50 वैल्यू स्टोर करवाई है और इसका जो वेरिएबल का जो ब्लॉक बनेगा उसका एड्रेस कितना अपना 300 है, करेक्ट। अब इस 300 को लिए मैंने क्या किया, एक, एक और वेरिएबल बनाया, राइट, pointer वेरिएबल बनाया, जो पीटीआर इसका नाम हो जाएगा अपना, राइट। इसका जो डेटा टाइप है वो अपना क्या हो जाएगा, इंटीजर pointer का डेटा टाइप हो जाएगा ये। अब, अब इंटीजर pointer डेटा टाइप है, यानी कि pointer वेरिएबल है, तो इसमें क्या होगा कि दूसरे वेरिएबल का एड्रेस स्टोर करेंगे अपन। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये ब्लॉक बनाया और इसमें क्या कर दिया मैंने, ये 300 डाल दिया। 300 किसका एड्रेस है, ये एड्रेस है इस ब्लॉक का, राइट। यानी कि ये जो pointer है पीटीआर है वो किसको पॉइंट कर रहा है, इस वाले वेरिएबल को पॉइंट कर रहा है, करेक्ट। और इसका खुद का एड्रेस अलग रहेगा अपना सेपरेट, राइट, ये इसका खुद का एड्रेस हो गया। तो यानी कि ये अपन समझ गए कि सिंपल वेरिएबल, pointer वेरिएबल, राइट। अभी अपन समझते हैं Array क्या होता है, राइट। तो Array क्या होता है, बेसिकली Array होता है collection of similar data types, right. Array क्या होता है, collection of similar data types and stored in a contiguous memory location. यानी कि जब Array की बात आती है, Array के लिए भी मैंने एक सेपरेट, अ, डेडिकेटेड वीडियोस बना रखे हैं, तो वहां पे मैंने Array को डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, तो वहां से आप उनको रेफर कर सकते हो। वो सारे मेरे जो Ramjilal4You, अ, यूट्यूब चैनल है वहां पे, अ, इनका सेपरेट सेपरेट प्लेलिस्ट भी है, तो वहां से भी आप इनको एक्सेस कर सकते हो। तो अभी के लिए ब्रीफली मैं आपको बता देता हूँ कि Array क्या होता है कि collection of similar, uh, type of variables रहता है, राइट। एंड जो मेमोरी में इनका जो एलोकेशन होगा ना वो कॉन्टिग्यूअस रहेगा, जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको कॉन्टिग्यूअस मेमोरी एलोकेट होगी, राइट। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है कि Array बनाया, एक सिंपल अपना एक इंटीजर Array बनाया, राइट, यहाँ पे।
यहाँ पे मैंने अरे कैसे, अरे कैसे बनाते हैं, यहाँ पे अपने डेटा टाइप देते हैं, फिर अरे वेरिएबल का नाम देते हैं, राइट, और उसके बाद में यहाँ पे ये ब्रैकेट लगाते हैं, ये डिनोट करता है अरे को, राइट। अब यहाँ पे इसको कैसे पढ़ेंगे, ये हो जाएगा array is an, A R R is an array of integer, right. यहाँ पे मैंने इसको इनिशियलाइज कर दिया साथ के साथ ही, यहाँ पे मैंने 10 20 30 40 और 50 इसमें वैल्यू डाल दी। यहाँ पे मैंने इसको साइज नहीं दिया, राइट, साइज यहाँ से अपने आप हो जाएगा जब अपन इसको साथ के साथ इनिशियलाइज करते हैं तो, राइट। अरे का इनिशियलाइजेशन कैसे इनिशियलाइज करते हैं, टाइप ऑफ इनिशियलाइजेशन किस टाइप से कर सकते हैं, वो सारा डिटेल में डिस्कस किया अरे वाले वीडियोज में। अभी के लिए मैं यहाँ पे ब्रीफली आपको समझा रहा हूँ, क्योंकि अपना जो मेन टॉपिक है यहाँ पे वो है अरे और pointer के बीच में Relation स्टेब्लिश करना और, अ, इनसे रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट हैं वो क्लियर करना, राइट। तो यहाँ पे समझिए, अब यहाँ पे जैसे ही ये वाला लाइन एग्जीक्यूट होता है तो क्या होगा कि अपना ये मेमोरी लेआउट है, सिंपल मेमोरी लेआउट बनाया मैंने यहाँ पे, इसमें क्या किया मैंने, ये सारे ब्लॉक्स होंगे, राइट। अब यहाँ पे जो मेमोरी में ब्लॉक्स होंगे ना वो 1 बाइट के होते हैं, करेक्ट। उसमें क्या होंगे, 1 बाइट के होंगे। लेकिन यहाँ पे अपना जो अरे है वो कितना, किस टाइप का अरे है, इंटीजर टाइप का, इसमें इंटीजर एलिमेंट्स रहेंगे। अब इंटीजर का साइज कितना रहता है, 4 बाइट का रहता है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया कि यहाँ पे 4 बाइट के 4 बाइट के ब्लॉक बनाए, राइट, राइट। अब यहाँ पे जो ईच ब्लॉक रहेगा ना वो 4 बाइट का रहेगा, यहाँ पे जो ईच ब्लॉक रहेगा ना वो क्या रहेगा, 4 बाइट का रहेगा, करेक्ट। आ, आपको ये ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे मैंने 5 ब्लॉक बना दिए यहाँ पे, और ये 5 ब्लॉक क्या होंगे, ये अलोकेट हो जाएंगे किसको, ए आर आर को। अब जैसे ही ये वाला लाइन एग्जीक्यूट होगा तो यहाँ पे जो ये पांचों ब्लॉक है ये किसको एलोकेट हो जाएंगे, ए आर आर को, राइट। यानी कि ये वाला जो ब्लॉक है अपना वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए आर आर ब्लॉक अपना, राइट, ए आर आर वेरिएबल का ब्लॉक हो गया ये। जैसे यहाँ पे pointer वेरिएबल के लिए ब्लॉक क्रिएट हुआ, राइट। अब pointer का जितना साइज होगा, यानी कि किसको पॉइंट कर रहा है, इंटीजर pointer. अब इंटीजर pointer का जितना साइज होगा उतना इसको ब्लॉक क्रिएट हो गया। यहाँ पे मैंने वेरिएबल बनाया जिसका टाइप इंटीजर है, राइट। अब कितना 4 बाइट का, तो यहाँ पे इसको 4 बाइट का एक ब्लॉक क्रिएट हो गया। जैसे सिमिलर टाइप्स हैं, राइट, सेम कॉन्सेप्ट है, आपको ध्यान में ध्यान देना है, राइट। सेम कॉन्सेप्ट है। जैसे यहाँ पे 4 बाइट का ब्लॉक इंटीजर वेरिएबल के लिए क्रिएट हुआ, यहाँ पे इंटीजर pointer का जितना साइज है, राइट, वो pointer का साइज डिपेंड करता है कि सीपीयू आर्किटेक्चर और ऑपरेटिंग सिस्टम पे, राइट। अगर 32 बिट सीपीयू आर्किटेक्चर है तो 4 बाइट होगा, अगर, अ, 64 बिट आर्किटेक्चर है तो 8 बाइट होगा। तो यहाँ पे मान लो कि 64 है तो यहाँ पे 8 बाइट का ब्लॉक क्रिएट हो गया। वैसे ही यहाँ पे पीटीआर को, राइट, पीटीआर एक वेरिएबल बनाया अपने, यहाँ पे वैसे ही अपन ने एआरआर वेरिएबल बनाया और एआरआर वेरिएबल का टाइप क्या हो जाएगा, इंटीजर अरे है। और यहाँ पे compiler ऑटोमेटिकली कैलकुलेट कर लेता है कि अच्छा इसमें इतने एलिमेंट्स हैं, राइट, इतना ब्लॉक, तो यहाँ पे कितने, अ, 5 एलिमेंट्स हैं, करेक्ट। तो यहाँ पे 5 एलिमेंट का एक ब्लॉक, 5 एलिमेंट तो उसका साइज कैलकुलेट करेगा, राइट। यहाँ पे इंटीजर अरे है, अरे, अरे कितने फाइव, फाइव एलिमेंट है, ईच एलिमेंट इंटीजर टाइप का है, तो यानी कि 5 इंटू 4 इंटीजर का साइज 4 होता है, तो 20 बाइट। यहाँ पे क्या होगा कि 20 बाइट का एक ब्लॉक अलोकेट करेगा। यहाँ पे ये एक ब्लॉक होगा, राइट। यहाँ पे समझिए ये जो ए आर आर का एक ब्लॉक है ये ओनली, राइट। इसको अपन अगर यहाँ पे देखें तो ये सिंपल 1 ब्लॉक है, राइट। अपन ने इसको अंडरस्टैंडिंग के लिए, अ, डिवाइड किया है कि अच्छा ये इसको चार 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 बाइट के 5 ब्लॉक कर दो, राइट, 5 चंक्स में इसको इस, अ, अपन ने डिवाइड कर दिया है।
करेक्ट। तो अब इस सारे के सारे ब्लॉक को, इस वाले ब्लॉक को अपन क्या बोलेंगे, ए आर आर बोलेंगे, राइट, अरे बोलेंगे। जब अपन जैसे कि यहाँ पे पीटीआर में अगर जो वैल्यू है वो प्रिंट करते हैं तो क्या आता है, ये आता है, इसमें जो भी वैल्यू है वो आ जाएगी, और वो क्या रहेगा, दूसरे वेरिएबल का एड्रेस। या मान लो कि वैल्यू है अपना जो सिंपल वेरिएबल है उसका वैल्यू प्रिंट करना है तो क्या देते हैं, उस वेरिएबल का नाम देते हैं। अगर यहाँ पे अपन जो ए आर आर में जो वैल्यू चेक करेंगे तो ए आर आर में क्या रहेगा, ए आर आर में रहेगा इस ब्लॉक का बेस एड्रेस, करेक्ट। अब जैसे ही एड्रेस की बात आती है तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि अच्छा एड्रेस की बात हो रही है, मतलब pointer से रिलेटेड कुछ तो है, क्योंकि pointer में अपन क्या करते हैं, किसी दूसरे वेरिएबल का एड्रेस स्टोर करते हैं। अब यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे अपन ने क्या किया, जो ए आर आर बनाया है, राइट, ए आर आर जो बनाया है उसमें भी अपन क्या कर रहे हैं कि एड्रेस स्टोर कर रहे हैं, करेक्ट। एड्रेस किसका स्टोर कर रहे हैं, इस ब्लॉक का बेस एड्रेस स्टोर कर रहे हैं, करेक्ट। तो यहाँ से अगर अपन जैसे सी आउट ए आर आर करेंगे तो क्या प्रिंट होगा, इसका जो स्टार्टिंग एड्रेस है, राइट, ये जो कंप्लीट ब्लॉक है इसका स्टार्टिंग एड्रेस है वो स्टोर होने वाला है, करेक्ट। और इसका स्टार्टिंग एड्रेस क्या है, ये ये है, राइट। या फिर एड्रेस ऑफ ए आर आर करेंगे, right, address of A R R, right, यानी कि जब यहाँ पे पीटीआर वेरिएबल बना अपना, इस ब्लॉक का अगर अपने को एड्रेस लेना है, यानी कि ये ब्लॉक किस लोकेशन पे है, तो एड्रेस ऑफ पीटीआर करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये प्रिंट होगा, राइट। अब इस वेरिएबल जो वेल जो वेरिएबल अपना इसका एड्रेस प्रिंट करना है तो एड्रेस ऑफ वेल करेंगे और वो क्या देगा, ये देगा। तो उसी टाइप से अगर अपन एड्रेस ऑफ ए आर आर करेंगे ना, एड्रेस ऑफ ए आर आर, तो जो ये वाला जो ब्लॉक है ना इसका स्टार्टिंग एड्रेस, जब एड्रेस ऑफ अपन ऑपरेटर के थ्रू एड्रेस निकालते हैं तो स्टार्टिंग एड्रेस आता है, आपको ध्यान में रखना चाहिए, इसको मैंने pointer के आ, वाले वीडियोज में डिटेल में बताया है, राइट। तो यहाँ पे जब भी अपन अगर एड्रेस ऑफ ए आर आर करेंगे तो जो ये ब्लॉक है ना, ये ब्लॉक, इसका एड्रेस क्या आ जाएगा, इसका स्टार्टिंग एड्रेस, इसका स्टार्टिंग एड्रेस ध्यान देना है आपको यहाँ पे, इसका स्टार्टिंग एड्रेस आएगा, राइट। और इसका स्टार्टिंग एड्रेस क्या है, ये एक्स हंड्रेड है। तो यहाँ पे तीन चीजें होंगी, राइट। जब एड्रेस ऑफ ए आर आर करेंगे तब भी यही आने वाला है, क्योंकि इस, इस ब्लॉक का जो एड्रेस है स्टार्टिंग एड्रेस वो क्या हो जाएगा, हंड्रेड है, राइट। अरे समझ गए अपन, और अरे और pointer में Relation समझ गए, क्योंकि pointer में भी अपन क्या करते हैं कि एड्रेस स्टोर करते हैं, और ए आर आर में भी अपन क्या कर रहे हैं, ए आर आर जो कि टाइप, इसका डेटा टाइप क्या है, इंटीजर अरे है, राइट, इंटीजर अरे टाइप का वेरिएबल है ये, और इसमें भी अपन क्या कर रहे हैं, इसमें भी अपन एड्रेस स्टोर कर रहे हैं, राइट। अब यहाँ से समझ गए कि pointer में भी अपन एड्रेस स्टोर करते हैं, ए आर आर में भी अपन एड्रेस स्टोर कर रहे हैं, मतलब कि जो ए आर आर को भी अपन pointer बोल सकते हैं। तो बेसिकली बोल सकते नहीं, बोलते ही हैं। ए आर आर क्या है यहाँ पे, एक कांस्टेंट pointer है। सी और C++ में जो अरे वेरिएबल का जो नेम रहता है वो as a constant pointer treat होता है, राइट। कांस्टेंट pointer क्यों, क्योंकि जो ए आर आर है ना हमेशा इसी एड्रेस को, इसका जो स्टार्टिंग एड्रेस हंड्रेड है तो इसी को हमेशा पॉइंट करेगा, ये ये किसी दूसरे वेरिएबल को पॉइंट नहीं कर सकता है, करेक्ट, इसलिए इसको कांस्टेंट। जब मैंने pointer टाइप्स बताया था उस टाइम पे मैंने कांस्टेंट pointer भी बताया था, जिसमें कि कांस्टेंट pointer और pointer टू कांस्टेंट दो डिफरेंट डिफरेंट कांस्टेंट कीवर्ड अपन यूज करते थे, राइट। सो कांस्टेंट pointer में क्या होता था कि अगर ये pointer किसी एक वेरिएबल को पॉइंट करने लग गया तो हमेशा वो throughout the life of that pointer उसी को पॉइंट करेगा। तो यहाँ पे जो ए आर आर है उसको सी और C++ में कांस्टेंट pointer की जैसे ट्रीट किया जाता है।
अब pointer क्यों? क्योंकि एड्रेस स्टोर करता है, जो वेरिएबल एड्रेस स्टोर करता है उसको pointer बोलते हैं। तो अभी यहाँ पे I hope आपको क्लियर हो गया है कि ARR भी क्या है, एक pointer टाइप का ही है, राइट। अब यहाँ पे समझते हैं अपन इसको, इसका अब जो अब यहाँ पे आप इतना समझ गए कि ARR क्या है, pointer है, राइट। तब जो भी ऑपरेशन अपन इस ARR वेरिएबल के थ्रू परफॉर्म कर सकते हैं वो सारे के सारे ऑपरेशंस हैं इस Array के ऊपर। इस Array के ऊपर अपन जो भी ऑपरेशन इस ARR के थ्रू करेंगे वो सारे के सारे ऑपरेशन अपन pointer के थ्रू कर सकते हैं। कैसे? यहाँ पे मैंने क्या किया, एक सिंपल pointer बनाया PTR, राइट। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने एक सिंपल pointer बनाया PTR और उस, उसका डेटा टाइप क्या रहेगा, इंटीजर pointer, यानी कि इंटीजर वैल्यू का एड्रेस वो लेगा, राइट। अब इसमें मैंने क्या किया कि यहाँ पे PTR is equals to यहाँ पे ARR कर दिया मैंने, राइट। PTR में क्या करेंगे, अपने ARR का वैल्यू डाल देंगे। अब ARR में वैल्यू क्या रहेगा, मैंने आपको बताया कि ARR में जैसे वैल्यू क्या रहेगा, इसका जो भी एड्रेस रहेगा ना, बेस एड्रेस, इसमें जो वैल्यू क्या रहेगा ARR में, जो Array रहता है इसका बेस एड्रेस रहता है, यानी कि Array का स्टार्टिंग एड्रेस रहेगा, राइट, करेक्ट। तो यहाँ पे इसका स्टार्टिंग एड्रेस कितना, 100। अब ये 100 यहाँ पे आ जाएगा अपना, करेक्ट। अब जैसे ही यहाँ पे आएगा तो ये वाला जो PTR pointer है ये भी क्या करेगा, इसी लोकेशन को पॉइंट कर देगा, जो स्टार्टिंग लोकेशन इसको पॉइंट करना स्टार्ट कर देगा, करेक्ट। और यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे इसको चाहे तो ऐसा बोल दो, या चाहे इसमें PTR में एड्रेस ऑफ ARR 0 दे दो, राइट। अब address of ARR 0, ARR 1, इसको क्या करते हैं, ये pointer denote, Array denote, मतलब इसको डिनोट करने का तरीका है ARR 0 यानी कि जीरोथ एलिमेंट, फिर फर्स्ट एलिमेंट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, राइट। Array क्या होता है, Array, Array क्या होता है, जीरो बेस इंडेक्स से स्टार्ट होता है सी और C++ में, राइट। यानी कि ये वाला जीरोथ इंडेक्स, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ इंडेक्स, इस टाइप से, करेक्ट। तो अब यहाँ पे देखिए, तो अगर अपन address of ARR 0 करेंगे ना, तो इसका एलिमेंट का एड्रेस आएगा, और कौन सा एड्रेस, स्टार्टिंग एड्रेस, राइट। क्योंकि बेसिकली जो ये ब्लॉक है ना, ये वाला जो फर्स्ट है, ये 4 बाइट का है। यहाँ पे आपको समझना है ये 4 बाइट का है, तो इसमें कौन कौन से बाइट रहेंगे, 100 बाइट रहेगा, फिर 100 यानी कि 101 रहेगा, फिर 102 और 103, 4 बाइट रहेंगे, राइट। और जो सेकंड ब्लॉक स्टार्ट होगा वो कहाँ से स्टार्ट होगा, वो होगा अपना 104 बाइट से। ये वाला जो ब्लॉक होगा ये कहाँ से, 104 से स्टार्ट होगा, राइट। सो यानी कि ये जो कंप्लीट जो Array का ब्लॉक है वो कहाँ से कहाँ तक है, वो one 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 zero zero से लेके 119 तक है, 20 बाइट का है, क्योंकि ईच बाइट, ईच ब्लॉक यहाँ पे जो ईच एलिमेंट है वो कितना 4 बाइट लेगा, राइट, क्योंकि इंटीजर वेरिएबल्स हैं, राइट, और इंटीजर का साइज 4 बाइट रहता है। सो 4 इंटू 5 that is 20, यानी कि 100 से लेके 119 तक ये ब्लॉक अपना ARR के लिए रिजर्व्ड है, करेक्ट। अभी आपको इतना समझ में आ गया। अभी जो ARR 0 है ये डिनोट करने का तरीका ये मैंने आपको बता दिया है। अब इसको ARR के थ्रू अपन ऐसे डिनोट करते हैं, अगर अपने को आप ये वाला वैल्यू प्रिंट करना है तो क्या करेंगे अपन, सिंपल देंगे ARR और यहाँ पे ब्रैकेट देंगे और उसमें 0 डाल देंगे, that is ARR 0। ARR 0 मतलब जीरोथ एलिमेंट पे जीरो एलिमेंट जो है वो यहाँ पे आउटपुट दे देगा। अगर इसका एड्रेस प्रिंट करना है तो अपन एड्रेस ऑफ ऑपरेटर का यूज करते थे। अब यहाँ पे अगर अपन address of A R R zero करेंगे, address of A R R zero करेंगे तो यानी कि इस एलिमेंट का स्टार्टिंग एड्रेस दे देगा और वो स्टार्टिंग एड्रेस क्या रहेगा, हंड्रेड रहेगा, राइट। अब यहाँ पे तीन, तीन चीजें आ गई, राइट। अगर अपन ए आर आर प्रिंट करते हैं, सी आउट ए आर आर करते हैं तो भी हंड्रेड होगा, क्योंकि ए आर आर क्या है, एक सिंपल इतना ब्लॉक है अपना, राइट। और इस ब्लॉक में क्या रहेगा, इस ब्लॉक में अपना इसका जो स्टार्टिंग एड्रेस है, राइट, ये रहेगा। तो यहाँ पे ए आर आर करेंगे तो ये प्रिंट होगा, एड्रेस ऑफ ए आर आर करेंगे तो भी यानी कि इस ब्लॉक का जो स्टार्टिंग एड्रेस है वो प्रिंट होगा, राइट, राइट, वो भी अपना हंड्रेड रहेगा। और address of A R R zero करेंगे तो भी अपने पास यही प्रिंट होने वाला है, क्योंकि जो address of A R R zero मतलब क्या होगा कि ए आर आर जीरो और ए आर आर जीरो ये वाला ब्लॉक हो गया और इसका एड्रेस, इसका एड्रेस भी ये रहेगा। इसको मैं आपको प्रोग्राम में भी अभी रन करके दिखाऊंगा, राइट, ये सेम प्रिंट होने वाला है। अभी इतना आपको समझ में आ गया। अभी अगर इसको अपन pointer के थ्रू लेंगे तो कैसे होगा कि अब pointer में क्या कर दिया अपन ने, ये वाला एड्रेस डाल दिया, स्टार्टिंग एड्रेस अपना कैसे डालेंगे, ए आर आर जीरो के थ्रू डाल सकते हैं या ऐसे भी डाल सकते हैं, तीनों तरीके से कैसे भी डाल सकते हैं, राइट। यहाँ पे एड्रेस ऑफ ए आर आर नहीं कर सकते क्योंकि एड्रेस ऑफ ए आर आर यहाँ पे करेंगे तो एरर आ जाएगा, वो मैं आपको अभी कोड में दिखाऊंगा कैसे आएगा। क्योंकि यहाँ पे देखिए जो मैंने बताया था कि जब अपन असाइनमेंट ऑपरेटर करेंगे तो जो इनका डेटा टाइप है ना वो सेम होना चाहिए, पीटीआर का डेटा टाइप और एआरआर का डेटा टाइप सेम होना चाहिए, राइट। क्योंकि जब यहाँ पे पीटीआर में क्या है, ये इंटीजर pointer है, राइट, यानी इंटीजर वैल्यू को पॉइंट करने वाला है, इंटीजर का वेरिएबल का एड्रेस होना चाहिए। जब एआरआर करेंगे तो एआरआर में क्या रहता है, हंड्रेड रहता है, राइट। अब हंड्रेड में क्या है, हंड्रेड एआरआर में क्या है, हंड्रेड है, यानी कि फर्स्ट जो एलिमेंट है इसका एड्रेस है, करेक्ट। जब एआरआर करेंगे अपन तो ये आ जाएगा, फर्स्ट एलिमेंट है उसका एड्रेस आ जाएगा। एआरआर में क्या रहेगा, हंड्रेड रहेगा, और हंड्रेड क्या है, एआरआर जीरो का एड्रेस है, राइट। तो ये ये करेक्ट है, ये चल जाएगा अपना। या फिर अपन address of ARR zero ये भी कर सकते हैं, ये भी अपन PTR is equals to address of ARR zero कर सकते हैं। लेकिन एड्रेस ऑफ एआरआर नहीं कर सकते, क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि एड्रेस ऑफ एआरआर क्या करेगा कि जो एआरआर वेरिएबल है, एआरआर वेरिएबल क्या है, कंप्लीट Array है, राइट। सो यहाँ पे Array का एड्रेस है और अपन यहाँ पे जो pointer ले रहे हैं वो इंटीजर pointer ले रहे हैं, तो यहाँ पे टाइप मिसमैच हो जाएगा, राइट। इसलिए यहाँ पे कंपाइल टाइम एरर आ जाएगी अगर अपन इसको एड्रेस ऑफ एआरआर करेंगे तो, राइट। तो यहाँ पे इतना आपको समझ में आ गया, इसको भी मैं आपको कोड में अभी रन करके दिखाऊंगा कि क्यों आ रहा है ये, राइट। तो यहाँ पे अभी ये हो गया अपना Array नोटेशन हो गया। अभी pointer नोटेशन समझते हैं कि pointer के थ्रू कैसे करेंगे अपन। <clears throat> तो यहाँ पे देखिए कि एड्रेस ऑफ एआरआर जीरो है वो क्या देगा, जीरोथ एलिमेंट का एड्रेस देगा। अब इसको क्या करेंगे अपन, पीटीआर में भी क्या है अपने पास, जीरोथ एलिमेंट का एड्रेस है, राइट। क्योंकि पीटीआर में अपन ने डाल दिया जो भी एआरआर में वैल्यू था, एआरआर में वैल्यू कितना था, हंड्रेड था, वो डाल दिया। तो अभी सिंपल अगर पीटीआर करेंगे अपन तो वो क्या देगा, जीरोथ एलिमेंट का एड्रेस देगा, राइट। अगर अपन पीटीआर प्लस वन करते हैं, पीटीआर प्लस वन करते हैं तो क्या होगा कि पीटीआर में क्या है, एड्रेस है, किसका है, इंटीजर वैल्यू का है, राइट। अब उसमें प्लस वन करेंगे तो जब मैंने arithmetic ऑपरेशन आपको बताया था तो arithmetic ऑपरेशन के टाइम में मैंने डिटेल में डिस्कस किया है कि जब अपन इसमें प्लस वन करेंगे तो क्या होगा, क्योंकि जो नॉर्मल न्यूमेरिक वैल्यूज हैं उनको एडिशन और सब्ट्रैक्शन करते हैं तो क्या होता है, जो वैल्यू होता है वही होता है। जैसे यानी मान लो कि नॉर्मल हंड्रेड होता तो हंड्रेड प्लस वन करते तो हंड्रेड जीरो वन हो जाता, राइट, वन जीरो वन हो जाता, राइट। लेकिन पीटीआर के pointer के केस में ऐसा नहीं होता है। pointer के केस में क्या होता है कि जो प्लस वन है तो वो जो वन है ना, जो न्यूमेरिक जो इंटीग्रल वैल्यू है, जो जो इंटीग्रल वैल्यू है अपना, जो वो इंटीग्रल वैल्यू मल्टीप्लाई होता है जिस टाइप के डेटा को वो pointer है जिसमें कि अपन ऐड कर रहे हैं वो पॉइंट कर रहा है। यहाँ पे क्या हुआ कि जो पीटीआर प्लस वन है ना, जो पीटीआर है वो क्या है, इंटीजर, इंटीजर टाइप के डेटा को पॉइंट कर रहा है, राइट, इंटीजर टाइप के डेटा को पॉइंट कर रहा है ये। अब तो यहाँ पे जो प्लस वन होगा तो one into multiplied by size, size of integer, right, integer का साइज कितना हो जाएगा, फोर बाइट हो जाएगा। तो यहाँ की प्लस फोर होगा, one into four that is four, right, तो पीटीआर प्लस फोर यानी कि वन जीरो फोर हो जाएगा ये। तो यहाँ पे जैसे ही इसमें प्लस वन करेंगे, राइट, प्लस वन करेंगे तो क्या होगा कि जो ये वाला जो है वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन जीरो फोर हो जाएगा ये। तो वन जीरो फोर क्या कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, करेक्ट। फिर अगर इसमें अपने को मान लो कि सेकंड एलिमेंट का एड्रेस प्रिंट करना है तो Array नोटेशन के थ्रू कैसे करते हैं अपन, address of A R R two, ये थर्ड हो जाएगा, right, A R R plus one ये सेकंड हो जाएगा, राइट। तो अगर अपने को मान लो कि ये थर्ड वाला एलिमेंट का एड्रेस प्रिंट करना है तो address of A R R two अगर इसको pointer के थ्रू करेंगे तो क्या करेंगे, पीटीआर प्लस टू कर देंगे, सिंपल है, पीटीआर प्लस टू कर देंगे। प्लस टू इसलिए करेंगे क्योंकि अपने को दो एलिमेंट आगे जाना है, राइट। जब दो एलिमेंट का एड्रेस कंप्लीट हो जाएगा, यहाँ पे इसका जो, अ, लोकेशन कंप्लीट हो जाएगा तो वहाँ से थर्ड एलिमेंट स्टार्ट होगा, बेसिक है, राइट। जब दो एलिमेंट, मान लो जो फर्स्ट वाला ब्लॉक अपना कंप्लीट हो गया तो इसका कंप्लीशन के अगर इसके एंड पे चले जाएँगे तो क्या हो जाएगा कि यहाँ से अपना सेकंड ब्लॉक स्टार्ट हो गया। और जैसे ही अगर दो ब्लॉक अपने को कंप्लीट करने हैं, दो ब्लॉक कंप्लीट हो गए, राइट, तो यहाँ से फिर क्या हो जाएगा, थर्ड, थर्ड वाला ब्लॉक स्टार्ट हो जाएगा, थर्ड वाला एलिमेंट का एड्रेस स्टार्ट हो जाएगा। तो सिंपल है, तो पीटीआर प्लस टू करेंगे यानी कि दो आगे जाना है। अब दो आगे जाना है तो यहाँ पे पीटीआर प्लस टू में क्या होगा कि PTR plus two into size of integer, size of integer कितना फोर बाइट रहता है, तो PTR plus two into four that is eight, so यहाँ पे हंड्रेड प्लस एट हो जाएगा, वन जीरो एट हो जाएगा। अब वन जीरो एट हो गया तो यहाँ से वन जीरो एट यानी कि यहाँ वाला आ गया, तो वन जीरो एट से क्या हो जाएगा अपना थर्ड वाला ब्लॉक स्टार्ट हो जाएगा, करेक्ट। मैंने बताया था आपको कि फोर बाइट का रहता है, यानी कि वन जीरो जीरो से वन जीरो थ्री तक ये हो जाएगा, राइट। वन जीरो फोर से वन जीरो सेवन तक ये हो जाएगा, यानी कि वन जीरो फोर एक byte, one zero five two second byte, one zero six third byte और one zero seven, uh, fourth byte, right. तो ये फोर्थ बाइट हो जाएगा, तो वन जीरो सेवन तक ये हो जाएगा और वन जीरो एट से थर्ड वाला ब्लॉक चालू हो जाएगा अपना। तो सिमिलर टाइप से जो भी अपने को, अ, एलिमेंट स्टार्ट करना है इंडेक्स का, वो अपन पीटीआर प्लस इंडेक्स दे देंगे यहाँ पे, और वहाँ से वो वाला एलिमेंट अपन एक्सेस कर सकते हैं, उसका एड्रेस एक्सेस कर सकते हैं। तो यानी कि पीटीआर प्लस फोर करेंगे यानी कि तो यहाँ से एड्रेस आएगा। अब अगर इसका वैल्यू लेना है अपने को तो क्या करते थे, अगर हम pointer का वैल्यू लेने के लिए अपन उसको डी रेफरेंस करते थे, राइट, यानी स्टार का यूज करते थे। तो वहाँ पे सेम थिंग है, यहाँ पे अगर स्टार का यूज करेंगे तो यहाँ पे वैल्यू आ जाएगा, अगर अपन यहाँ पे सिंपल यूज करेंगे तो यहाँ पे एड्रेस आ जाएगा, जो कि सिमिलर रहेगा किसके, जो अपना एड्रेस ऑफ एआरआर, अ, और यहाँ पे जो भी इंडेक्स है उसके थ्रू, राइट। और अपने को इसके बराबर बनाना है, यानी ए आर आर फोर मतलब ये फोर्थ इंडेक्स, अ, पे जो भी वैल्यू है वो, राइट। सो वो अगर करना है तो उसके इसमें क्या करेंगे अपन, इसके आगे ब्रैकेट लगा के स्टार लगा देंगे, राइट, नहीं डी रेफरेंस कर लेंगे उस एड्रेस को, तो वहाँ से उसका वैल्यू आ जाएगा। तो अभी आपको इतना समझ में आ गया I hope कि Array क्या होता है, एक pointer ही होता है बेसिकली, क्योंकि इसमें भी अपन एड्रेस स्टोर करते हैं और pointer में भी अपन एड्रेस स्टोर करते हैं। Array जो वेरिएबल बनाया उसके थ्रू अपन जो भी ऑपरेशन कर सकते हैं वो सारे के सारे ऑपरेशन अपन pointer के थ्रू भी कर सकते हैं, अगर अपन इसका जो बेस एड्रेस है वो किसी pointer में स्टोर करवा दिया, करेक्ट। अभी मैं आपको कोड एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाता हूँ कि इसके जितने भी एलिमेंट है ना, जो भी अपन ने समझा यहाँ पे कि pointer नोटेशन और Array नोटेशन, राइट, इनके थ्रू अपन ने इनको सारे को सारे को राइट ड्राई रन किया अभी, करेक्ट। तो ये सारा अपन कोड एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, करेक्ट। या जो भी ये अपना Array वेरिएबल है इसके थ्रू अपन इसका लेंथ कैलकुलेट करने वाले हैं pointer arithmetic का वाला कॉन्सेप्ट अप्लाई करके। तो यहाँ पे मैंने आपको समझा दिया है कि array versus pointers, array and pointers are closely related to each other, ये मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। फिर मैंने आपको बता दिया है कि the name of the array is considered as a pointer, मैंने बता दिया कि कांस्टेंट pointer की जैसे ट्रीट होता है वो, राइट, क्योंकि उसमें Array, Array में भी जो Array नेम रहता है उसमें बेसिकली अपना एड्रेस स्टोर करते हैं, ये मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। We can use pointers to perform all the possible operations of the array, जितने भी ऑपरेशंस अपन Array के हैं वो सारे अपन pointer के थ्रू uh, कर सकते हैं, right. Array name is constant pointer to the first element of the array, ये मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। और ये Array Decay वाला अभी अपन देखने वाले हैं। तो अभी अपन मैं यहाँ पे सबसे पहले आपको समझाता हूँ कि जो अपना uh, मैंने पहले बताया था आपको कि जो ARR है, एड्रेस ऑफ ARR है जीरो है और एड्रेस ऑफ ARR है, इनका जो वैल्यू है वो सेम आने वाला है। यहाँ से अपन देखिए यहाँ पे क्या किया मैंने, इसको रन किया है, इसका रिजल्ट यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे फर्स्ट वाला एग्जांपल है उसके अंदर है अपन, और यहाँ पे ARR में कितना आ रहा है ये वाला। यहाँ पे, यहाँ पे मैंने क्या किया, जो हेक्साडेसिमल नहीं आ रहा तो कंफ्यूज नहीं होने का, यहाँ पे मैंने जो हेक्साडेसिमल वैल्यू आता है ना एड्रेस का, उसको मैंने अनसाइंड इंट में कन्वर्ट कर लिया। यहाँ पे मैंने परसेंट यू यूज किया है, करेक्ट, प्रिंट एफ में, तो ये अनसाइंड इंट में कन्वर्ट हो गया ताकि समझने में थोड़ा आसानी रहे, राइट। तो यहाँ पे देखिए ये वाला address A R R, A R R, address of A R R zero और एड्रेस ऑफ ARR, ये तीनों सेम है, राइट। यही मैंने आपको बताया था कि A R R, address of A R R zero और A R R, address of A R R same रहेगा, राइट। डेटा टाइप इनका सेम नहीं रहेगा, इनका डेटा टाइप सेम है, ARR का और एड्रेस ऑफ ARR zero का डेटा टाइप सेम है, लेकिन एड्रेस ऑफ ARR का है उसका डेटा टाइप अलग रहेगा, क्योंकि ये पूरे के पूरे ब्लॉक को डिनोट करता है। तो यहाँ पे अपन ने क्या किया है कि Array के सारे के सारे एलिमेंट है ना उनको एक्सेस किया है pointer के थ्रू। यहाँ पे मैंने सिंपल pointer बनाया, इंटीजर pointer बनाया है और उसमें अपन ने ARR डाल दिया। ARR में मतलब बेस एड्रेस होगा, राइट। तो PTR underscore ARR में क्या आ जाएगा, बेस एड्रेस आ जाएगा, और उस बेस एड्रेस के थ्रू अपने प्लस आई करके और यहाँ पे सारे और इस यहाँ से डीरेफरेंस कर रहे हैं। मैंने बताया कि PTR plus आई करेंगे, यहाँ पे जब भी अपन अगर PTR plus आई करेंगे, यानी कि PTR plus जैसे वन करेंगे, राइट, तो ये क्या देगा, ये एड्रेस देगा, यानी कि फर्स्ट एलिमेंट का यहाँ पे जो फर्स्ट इंडेक्स है उस पर जो भी एलिमेंट है उसका एड्रेस दे देगा। PTR क्या देगा, PTR देगा बेस जो भी एलिमेंट है, स्टार्टिंग एलिमेंट है उसका एड्रेस देगा, राइट। तो ये एड्रेस देगा। अगर इसको डीरेफरेंस करना है अपने को तो क्या करते हैं, अपने स्टार का यूज करते हैं, राइट। यहाँ पे मैंने सिंपल वही किया है, यहाँ से अपन एड्रेस ले रहे हैं एलिमेंट का और उसको अपन यहाँ से डीरेफरेंस कर रहे हैं उस एड्रेस को, तो वहां से वो वैल्यू प्रिंट कर देगा। यहाँ पे देखिए ये सारा वन टू थ्री फोर फाइव ये प्रिंट हो गया अपना Array एलिमेंट, करेक्ट। इसके लिए अभी यहाँ पे जो सेकंड एग्जांपल अपना, सेकंड एग्जांपल में क्या कर रहे हैं अपन, Array वर्सेस, इसको मैंने रन किया है और ये सारा आउटपुट साइड में है, इसको यहाँ से मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ।
राइट। आप भी इसको ट्राई कर सकते हो। और तो यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे मैंने एक सिंपल अरे बनाया है अपना one two four, one two three four five. यहाँ पे क्या कर रहे हैं अपन, एड्रेस ऑफ एआरआर के थ्रू, एड्रेस ऑफ एआरआर और इंडेक्स, इसके थ्रू अपन जितने भी एलिमेंट्स हैं उनके सारे के एड्रेस प्रिंट कर रहे हैं, और वो सारे के सारे एड्रेस अपन यहाँ पे P plus I, right, pointer बनाया मैंने एक सिंपल, और pointer में अपन ने बेस एड्रेस डाल दिया है और उसके थ्रू अपन यहाँ से प्रिंट कर रहे हैं, करेक्ट। यहाँ पे मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि पीटीआर क्या है, पीटीआर में रहेगा अपना बेस एड्रेस जो कि अपन ने यहाँ से यहाँ पे डाला है, राइट। पीटीआर एक pointer बनाया और pointer में अपन ने एआरआर डाल दिया, करेक्ट, 100। तो ये क्या हो जाएगा बेस एड्रेस। जब अपन पीटीआर करेंगे तो क्या क्या प्रिंट होगा, पीटीआर में जो वैल्यू है वो, और वैल्यू क्या है, ये ये वाला एड्रेस है, राइट, ये वैल्यू है तो ये प्रिंट हो जाएगी। और ए आर आर जीरो में address of A R R zero में करेंगे तो address of A R R zero में भी यही प्रिंट होगा, राइट। अब address of A R R one करेंगे तो यानी कि फर्स्ट एलिमेंट है इसका एड्रेस प्रिंट हो जाएगा, राइट। और यहाँ पे अगर address of A R R zero का एड्रेस प्रिंट करना अपने को pointer के थ्रू, तो क्या करते थे अपन, पीटीआर प्लस वन करते थे, यानी कि पीटीआर प्लस वन में जो भी वैल्यू रहेगा अपना वो सारा कहाँ पे, यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा, राइट, यहाँ से, राइट। और वैसे ही यहाँ पे पीटीआर प्लस टू यानी कि थर्ड एलिमेंट का एड्रेस प्रिंट करना है तो ये हो जाएगा, यानी कि ये पीटीआर प्लस टू और इस एड्रेस में जो वैल्यू है उसको अपने को फेच करना है तो फिर उसको डी रेफरेंस कर देंगे अपन स्टार यूज करके। तो सेम थिंग है, यहाँ पे मैंने वही सेम किया, कुछ नहीं किया ज़्यादा। एड्रेस ऑफ एआरआर यानी कि यहाँ पे अरे नोटेशन के थ्रू मैंने एड्रेस प्रिंट किया है और यहाँ पे pointer नोटेशन के थ्रू मैंने एड्रेस प्रिंट किया है, राइट। ये इंडेक्स हो जाएगा अपना जीरो इंडेक्स और फर्स्ट इंडेक्स, राइट। तो यहाँ पे देखिए कि address of A R R zero है वो आ जाएगा ये अपना हेक्साडेसिमल में, राइट, सी आउट किया मैंने इसलिए। अब यहाँ पे देखिए ये वाला जो है ना, ये अपना जो पी प्लस जीरो करेंगे, राइट, यानी कि पी में कुछ भी ऐड नहीं कर रहे अपन, जीरो है, राइट, तो ये सेम रहेगा, correct. Address of A R R one है वो सेम रहेगा पी प्लस वन, यानी कि अपना जो pointer है प्लस वन, राइट। ये देखिए यहाँ पे और ये वाला एड्रेस सेम है। तो यहाँ पे सिमिलरली इससे ये प्रूव होता है कि pointer नोटेशन से भी अपन एड्रेस अरे के एड्रेस प्रिंट कर सकते हैं ईच एंड एवरी एलिमेंट का, ईच एंड एवरी एलिमेंट को अपन एक्सेस भी कर सकते हैं, राइट, pointer के थ्रू, करेक्ट। क्योंकि मैंने बताया जो भी ऑपरेशन अपन अगर अरे का ए आर आर जो वेरिएबल है, अरे वेरिएबल है, उसके थ्रू करते हैं अरे पे, वो सारे ऑपरेशन अपन pointer के थ्रू भी कर सकते हैं, करेक्ट। अभी अपन मैं आपको ये और बताता हूँ कि जो pointer नोटेशन के थ्रू ही अपन इसमें वैल्यू इंसर्ट करेंगे और उसको डिस्प्ले करेंगे। कि यहाँ पे अपन एक सिंपल अरे बनाएंगे, राइट, उसमें अपन ने कुछ भी इनिशियलाइज नहीं किया है, यहाँ पे ओनली फोर ब्लॉक अलोकेट करने के लिए बोला है compiler को। तो यहाँ से क्या करेगा compiler, फोर ब्लॉक अलोकेट कर देगा, राइट, मेमोरी में। अब वहाँ पे उसमें गार्बेज वैल्यू रहेगी। अब यहाँ पे मैंने जो इसका बेस एड्रेस है ए आर आर, ये मैंने कहाँ पे पिन pointer में डाल दिया यहाँ पे, राइट। अब pointer के थ्रू अपन pointer नोटेशन के थ्रू अपन इसमें वैल्यू इनपुट लेंगे और उसको अपन प्रिंट भी करने वाले हैं, राइट। यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे एक फॉर लूप लगाया और उसमें अपन ने सीन किया, राइट, और पीटीआर प्लस आई। अब पीटीआर प्लस आई क्या देगा, आई में क्या है, स्टार्टिंग में जीरो रहेगा, फिर वन रहेगा, टू रहेगा, थ्री रहेगा, राइट। तो यहाँ पे पीटीआर प्लस आई यानी कि जीरो। अब पीटीआर प्लस आई जो देगा वो एड्रेस देगा, उस एड्रेस पे जाएंगे अपन, उसके लिए क्या करेंगे, इसको डीरेफरेंस करेंगे pointer. अब इस एड्रेस पे जाएंगे और उस एड्रेस पे जो वैल्यू है उसको ओवरराइट करना है, किसके साथ, सी इन के साथ, सी इन से जो वैल्यू अपने को मिलेगी उसके साथ। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अपना कंट्रोल आ गया। यहाँ पे मैं अगर वैल्यू इंसर्ट करता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे टेन, ट्वेंटी, थर्टी और फोर्टी चारों एलिमेंट मैंने डाल दिए स्पेस के साथ, तो यानी कि ये अलग अलग ट्रीटेड हो जाएंगे। जैसे ही मैंने यहाँ पे एंटर दबाया तो यहाँ पे देखिए आप, राइट, जैसे ही मैंने एंटर दबाया तो क्या होगा कि ये वैल्यू डिस्प्ले हो जाएगी यहाँ पे। क्यों डिस्प्ले होगी, क्योंकि यहाँ पे सारे का सारा एलिमेंट यहाँ से अपने रीड कर लिया, राइट। आ, ये फर्स्ट एड्रेस पे चला जाएगा, फिर सेकंड वाले पे चला जाएगा, फिर थर्ड वाले पे चला जाएगा, राइट। यहाँ से चारों एलिमेंट अपन ने इंसर्ट कर लिए pointer Notaion के थ्रू, और pointer Notaion के थ्रू यहाँ पे अपन इसको वापस से प्रिंट कर रहे हैं, क्योंकि पीटीआर में बेस एड्रेस रहेगा, बेस एड्रेस को इसको डीरेफरेंस करेंगे तो बेस एलिमेंट आ जाएगा, यानी कि फर्स्ट एलिमेंट आ जाएगा, प्लस वन करेंगे तो सेकंड एलिमेंट आ जाएगा, प्लस टू करेंगे थर्ड आ जाएगा, प्लस थ्री करेंगे तो फोर्थ एलिमेंट आ जाएगा। तो यहाँ से आप समझ गए कि आ, मैंने आपको बता दिया है कि pointer के थ्रू अपन इंसर्ट भी उसमें वैल्यू कर सकते हैं, उसमें उसमें से वैल्यू एक्सेस भी कर सकते हैं, मॉडिफाई भी कर सकते हैं, यानी कि जो भी ऑपरेशन अपन Array वेरिएबल के थ्रू करते हैं Array में, वो सारे ऑपरेशंस Array के ऊपर अपन pointer के थ्रू भी कर सकते हैं, राइट। अभी अपन बात करते हैं कि Array का जो लेंथ है वो कैलकुलेट करेंगे अपन, राइट। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लेंथ कैसे कैलकुलेट करते हैं, इसमें जो अपना pointer arithmetic है उसका लॉजिक लगता है। तो यहाँ पे आप समझिए जब इसका लेंथ कैसे कैलकुलेट करेंगे इसके थ्रू, तो यहाँ पे अपना ये ARR हो गया, राइट। अब एड्रेस ऑफ जब ARR करते हैं अपन, जब एड्रेस ऑफ ARR करेंगे तो क्या होगा यहाँ पे कि ये ARR क्या है, ARR अपना Array है, राइट, Array का नेम है पूरा, तो ये पूरे के पूरे ब्लॉक को रिप्रेजेंट करता है ARR। और जो एड्रेस ऑफ ARR होगा तो ये जो एड्रेस होगा, एड्रेस जो वैल्यू है वो सेम रहेगी, एड्रेस ऑफ ARR कर दो चाहे ARR address of ARR zero कर दो चाहे ARR कर दो, राइट। लेकिन यहाँ पे ये जो एड्रेस ऑफ ARR है ये पूरे के पूरे ब्लॉक के एड्रेस को रिप्रेजेंट करता है, राइट। यानी कि इसका जो डेटा टाइप रहेगा वो क्या रहेगा कि इंटीजर Array रहेगा, राइट। इंटीजर Array के एड्रेस को करता है, राइट। सो ये हो गया, राइट। अब यहाँ पे इसमें अगर प्लस वन करेंगे तो अब इसका साइज निकालेगा, ये compiler जाएगा, इसका इसका डेटा टाइप देखेगा, अच्छा Array टाइप का है और Array का साइज कितना है, इतना है इसका, राइट। तो अब ये जब प्लस वन करेंगे तो वन इंटू इसका जो कंप्लीट साइज है ना, ये इसमें ऐड होगा, राइट। इसका कंप्लीट साइज कितना हो गया, ट्वेंटी बाइट हो गया, तो इसमें प्लस ट्वेंटी होगा यहाँ पे, राइट, प्लस ट्वेंटी यानी कि one into twenty that is this base address plus twenty, तो ये यहाँ पे आ जाएगा अपना, करेक्ट, जो कंट्रोल है वो। अब उसमें क्या कर रहे हैं अपन, अब ये क्योंकि एड्रेस किसको डिनोट कर रहा है, Array के एड्रेस को, राइट, यानी कि ये क्या हो जाएगा कि ये Array के एड्रेस को डिनोट कर रहा है, राइट। अब इसमें प्लस वन करेंगे अपन और अब इसको डीरेफरेंस करेंगे, अदरवाइज क्या होगा कि जब भी अपन आ, आ, दो pointer को सब्ट्रैक्ट करते थे तो दोनों pointer का टाइप है वो सेम होना चाहिए, ये ये एक कंपलसरी कंडीशन है, राइट। लेकिन इसका टाइप सेम नहीं है क्योंकि ये जो ARR है, जो ARR है वो क्या है, यहाँ पे ARR में वैल्यू क्या है, आ, इसका एड्रेस है, राइट, इस फर्स्ट ब्लॉक का, और फर्स्ट ब्लॉक किस टाइप का है, इंटीजर टाइप का है, राइट। सो इंटीजर टाइप का एड्रेस है इसमें, करेक्ट। और यहाँ पे जो एड्रेस है वो क्या है, Array टाइप का एड्रेस है, तो इसको डी रेफरेंस करेंगे अपन एक बार, एक बार जैसे डी रेफरेंस करेंगे तो यानी कि ये एक और ब्लॉक यहाँ पे आ गया और यहाँ पे देखेगा, फिर इसको डी रेफरेंस करेंगे तो यहाँ पे फिर ये वापस से इंटीजर में कन्वर्ट हो जाएगा, करेक्ट। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, इसको वापस से मैं समझाने की कोशिश करता हूँ कि यहाँ पे देखिए कि जो ए आर आर है, ए आर आर क्या है, यहाँ पे पूरे के पूरे अरे को डिनोट कर रहा है, करेक्ट। ये अपना ए आर आर है, राइट, इसको डिनोट कर रहा है। ए आर आर में जो वैल्यू है वो वैल्यू है इस आ, अपना जो फर्स्ट एलिमेंट है इसका एड्रेस है, राइट, ए आर आर में जो वैल्यू है। लेकिन अगर आप एड्रेस ऑफ ए आर आर करेंगे तो एड्रेस ऑफ ए आर आर क्या देगा कि यहाँ पे पूरा का जो पूरा ब्लॉक है ना इसका स्टार्टिंग एड्रेस देगा। अब स्टार्टिंग एड्रेस इसका और जो फर्स्ट एलिमेंट का स्टार्टिंग एड्रेस है वो सेम है, दैट इज फाइन, बट इसका डेटा टाइप अलग है क्योंकि जो फर्स्ट ब्लॉक है अपना वो इंटीजर टाइप का है, इसमें इंटीजर वैल्यू है, राइट। और जो ये वाला पूरा का पूरा कंप्लीट ब्लॉक है ना जिसका टाइप अरे है, ये एक इंटीजर अरे है, राइट, यानी कि इंटीजर अरे का एड्रेस है ये। तो यहाँ पे जैसे ही ये वाला करते हैं अपन एड्रेस ऑफ ए आर आर मतलब इंटीजर अरे का एड्रेस, राइट। अब उस इंटीजर अरे का साइज कितना है, उसका साइज अपना ट्वेंटी बाइट है, राइट। compiler इसको कैलकुलेट कर लेगा, इसका साइज कितना है, ट्वेंटी बाइट है। अब इसमें प्लस वन करेंगे तो क्या होगा कि वन इंटू ट्वेंटी होगा, करेक्ट, क्योंकि जब मैंने arithmetic ऑपरेशंस बताए थे pointer पे, सो pointer अरिथमेटिक्स में मैंने डिटेल में बताया ये कि जब इस पे कांस्टेंट इंटीग्रल अगर ऐड करेंगे अपन, राइट, इंटीग्रल वैल्यू ऐड करेंगे तो उसको मल्टीप्लाई करेंगे कि जिस pointer में अपन ऐड कर रहे हैं वो pointer किस टाइप का है, उस डेटा टाइप का जो साइज रहेगा। अब यहाँ पे जो ए आर आर है, ए आर आर का एड्रेस ले रहे हैं और इसमें ऐड कर रहे हैं, तो ये एड्रेस किस टाइप का है, ये है अरे टाइप का, और अरे का साइज कितना है, ट्वेंटी बाइट है, राइट। अरे का साइज कितना हो गया, twenty byte, so plus one into twenty होगा, तो यहाँ से हंड्रेड में ट्वेंटी ऐड हो जाएगा क्योंकि hundred plus one into twenty that is यहाँ पे वन ट्वेंटी पे आ गया ये, करेक्ट, वन ट्वेंटी पे आ गया। अभी क्योंकि ये अब इसमें अब यहाँ पे दो ऑपरेशन, यहाँ पे प्लस हो गया इसमें, राइट, यहाँ पे अपन इसको सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। मैंने बताया था कि दो Pointers को अपन अगर सब्ट्रैक्ट करते हैं तो दोनों का टाइप है वो सेम होना चाहिए। क्यों सेम होना चाहिए? क्योंकि सब्ट्रैक्शन में क्या होता है कि वो एलिमेंट देता है कि उनके बीच में कितने एलिमेंट आने वाले हैं, ना कि बाइट में डेटा देता है, राइट। और एलिमेंट निकालने के लिए क्या करते हैं अपन कि उनके बीच में जो भी डिफरेंस है बाइट का वो divide by size of data type, जिसको कि वो अरे पॉइंट कर रहे हैं, दोनों इंटीजर टाइप को पॉइंट कर रहे हैं, राइट। ए आर आर क्या है यहाँ पे अपना इस ब्लॉक का एड्रेस दे रहा है, इसमें क्या वैल्यू है, address of this one, right, जो कि हंड्रेड है, राइट। और ये किस टाइप का है, इंटीजर pointer हो गया क्योंकि इंटीजर का एड्रेस है, राइट। इसमें इस ब्लॉक ए आर आर में क्या है, इंटीजर का एड्रेस है, राइट। अब यहाँ पे और ये क्या है, यहाँ पे जो यहाँ से जो डेटा आएगा वो क्या आएगा, address of array, address of array, right, यानी कि इसमें ये एड्रेस ऑफ अरे है और इसमें प्लस प्लस किया तो यानी कि ये भी एड्रेस ऑफ अरे आ गया, राइट, यानी कि ये ट्वेंटी ब्लॉक इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, करेक्ट। इसको अपन डी रेफरेंस करेंगे तो जब डी रेफरेंस करेंगे इसको तो क्या होगा कि जो ब्लॉक होगा ना अरे का, इसका जो डी रेफरेंस करते क्या होगा कि इसका जो एलिमेंट है ना फर्स्ट उसको पॉइंट करने लग जाएगा ये, करेक्ट। और जैसे ही डी रेफरेंस करेंगे तो यानी कि सेम हो जाएगा फिर, क्योंकि ये भी क्या कर रहा है, जो ब्लॉक है अपना 4 बाइट का उसको रिप्रेजेंट कर रहा है अभी यहाँ पे। अब क्या करेंगे, और ये यहाँ पे आ गया 20 पे, राइट, क्योंकि यहाँ पे प्लस किया, अभी दोनों सेम हो जाएगा। डी रेफरेंस करने के बाद में इसका डेटा टाइप और जो एआरआर का डेटा टाइप है वो सेम हो गया। अभी इसको अपन सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, यानी कि, यानी कि अब इसका जो वैल्यू है वो कितना कैलकुलेट हो गया, आ गया, ये आ गया अपना 120, राइट। और इसका कितना है अपना, इसमें वैल्यू कितना है, अ, 100। अब इसमें से इसमें क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, राइट। अब माइनस कर दे कितने, 20 बाइट आ गया अपने पास। अब क्योंकि सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, सब्ट्रैक्शन में क्या होता है, जो आउटपुट आता है वो आता है एलिमेंट में, राइट। एलिमेंट में आएगा कि दोनों के बीच में जिस टाइप का है वो उस टाइप के कितने एलिमेंट आ सकते हैं, यानी कि जो एआरआर क्या है, इंटीजर, इंटीजर pointer है, राइट, इंटीजर वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो कितने इंटीजर वैल्यू आ सकते हैं दोनों के बीच में, 120 के बीच में और, अ, 100 के बीच में। तो यानी कि ये कितना हो जाएगा, 20, अ, डिफरेंस 20 बाई 4 कर देंगे, क्योंकि इंटीजर का साइज कितना होता है, 4 बाइट रहता है, तो 5 एलिमेंट आ सकते हैं। तो यहाँ से क्या होगा कि जो लेंथ में आएगा ना, लेंथ में इंटीजर वैल्यू वो आ जाएगा 5, राइट, 5 एलिमेंट आ जाएगा, क्योंकि दोनों एड्रेस के बीच में 5 आ सकते हैं, करेक्ट। तो ऐसे करके अपन क्या करते हैं, यहाँ से Array का लेंथ कैलकुलेट कर सकते हैं अपन, राइट। तो वही किया यहाँ पे मैंने सेम, उसको मैंने आपको वहाँ पे समझाने की कोशिश किया, और इसको अगर रन करेंगे अपन, यहाँ पे देखिए इसको मैंने रन किया तो लेंथ ऑफ Array इज 5 आ गया यहाँ पे, राइट, राइट साइड में ये आउटपुट प्रिंट हो गया। तो ये Array और pointer में Similarities थी, इसमें अपन ने Array को ट्रैवर्स किया, उसमें डेटा अपडेट किया, उसमें डेटा इंसर्ट किया, उसमें डेटा मॉडिफाई किया, राइट। Array का जो लेंथ है वो कैलकुलेट किया अपन ने pointer के थ्रू, करेक्ट। अभी यहाँ से अपन कुछ डिफरेंसेस भी हैं वो देखिए Array और pointer में, राइट। क्या डिफरेंसेस हैं, जो पहला मैंने आपको बताया यहाँ पे इस एग्जांपल में कि जब अपन लेंथ कैलकुलेट करते हैं तो एड्रेस ऑफ एआरआर है वो उसका डेटा टाइप अलग रहता है, जबकि अगर अपन बेस को यहाँ की जो एआरआर है उसका एड्रेस अपन अगर pointer में स्टोर करते हैं, यहाँ पे देखिए इस एग्जांपल में मैंने क्या किया यहाँ पे कि एआरआर लिया, एआरआर, एआरआर में जो एड्रेस है उसको अपन ने pointer में स्टोर कर दिया। अब अगर साइज ऑफ एआरआर करते हैं अपन यहाँ पे, यहाँ पे देखिए साइज ऑफ एआरआर करेंगे तो इस कंप्लीट Array का जो साइज है वो आएगा, राइट, मैंने आपको बताया। तो अगर साइज ऑफ एआरआर करेंगे तो इसका कंप्लीट साइज आएगा अपने पास, जबकि एआरआर ऑफ अगर pointer करेंगे, यहाँ पे पीटीआर करेंगे तो pointer का साइज आएगा। So this is the main difference you have to understand. और यहाँ पे वही लॉजिक अप्लाई हुआ है, जब एड्रेस ऑफ एआरआर किया, राइट, तो एड्रेस ऑफ एआरआर किया तो that is fine, address of उस ब्लॉक का एड्रेस आ गया अपने पास, यानी कि ये वाला जो ब्लॉक है इसका एड्रेस आ गया अपने पास, राइट। पर जब compiler क्या करता है कि एड्रेस ऑफ एआरआर हो गया तो एआरआर किसको पॉइंट कर रहा है, Array को पॉइंट कर रहा है, तो इसका साइज निकालता है वो, राइट, इसका साइज निकालता है वो, राइट, साइज ऑफ एआरआर करता है। साइज ऑफ एआरआर करेगा तो कितना आ जाएगा, 20 बाइट आ जाएगा, राइट। सो यानी कि इस एड्रेस में यहाँ पे जो एड्रेस है उसमें 20 बाइट प्लस 1 इंटू 20, 20 ऐड कर देगा, that's why it is, uh, going here 120, right. तो यहाँ पे ये आपको समझ में आ गया एड्रेस में, राइट। और जब अगर इस सेम एड्रेस को अपन अगर pointer में लेते हैं तो pointer का यहाँ पे देता है इसका, यहाँ पे देखिए यहाँ पे इसका आउटपुट कि यहाँ पे साइज ऑफ एआरआर कितना 20 आ गया अपने पास, और साइज ऑफ पीटीआर कितना आ गया अपने पास, 8 आ गया। तो अभी तक अपन ने देख लिया कि Array और pointer के बीच में Relation अपन ने बताया, राइट, क्योंकि Array में भी अपन एड्रेस स्टोर करते हैं और pointer में भी अपन एड्रेस स्टोर कर सकते हैं, इसलिए अपन क्या करते हैं, Array को भी अपन कांस्टेंट pointer ट्रीट करते हैं सी और C++ में, करेक्ट। यानी कि ये भी क्या हो जाएगा, एक कांस्टेंट pointer हो जाएगा। कांस्टेंट इसलिए क्योंकि ये हमेशा इसी लोकेशन को पॉइंट करता रहेगा throughout the life cycle of this ARR, correct. Array pointer के थ्रू अपन ने सारे ऑपरेशन परफॉर्म किए जो कि अपन एआरआर इस अरे वेरिएबल इसके थ्रू किया था, right. Accessing, modifying, updating elements, right. अपन ने अरे का लेंथ कैलकुलेट कर लिया, pointer Notaion और अरे नोटेशन को अपन ने समझ लिया। अभी अपन बात करेंगे अरे डीके की। अरे डीके क्या होता है बेसिकली? अरे डीके क्या होता है कि जब अपन अरे जो वेरिएबल एआरआर है अपना, राइट, अगर उसको अपन एज एन आर्ग्यूमेंट पास करते हैं किसी function में, तो वो हमेशा क्या होगा कि पहले वो pointer में कन्वर्ट होगा, राइट, और उसके बाद में वो पास होगा, ना कि सिंपल अरे जाएगा, राइट। सो अरे डीके क्या होता है, if someone ask you what is array decay, right, so when we pass the array to the function as an argument, then that array first get converted to the pointer and then it get passed. Are you getting my point? यहाँ पे इसको एग्जांपल के थ्रू अपन समझते हैं। तो यहाँ पे देखिए अरे डीके के लिए मैंने क्या किया, एक सिंपल function लिया यहाँ पे, अरे ये वाला array point, array versus pointer 5, इसमें क्या कि सिंपल अपन ने अरे बनाया एक, राइट। अब इस अरे में क्या कर रहे हैं अपन, इसका अगर अरे का साइज प्रिंट करेंगे ना अपन, तो इस कंप्लीट अरे का साइज आ जाएगा, करेक्ट। यहाँ पे पूरा कंप्लीट अरे का साइज आ जाएगा। जब अपन इसको पास करेंगे ना function में एआरआर को, एआरआर में क्या है, बेसिकली एड्रेस है, इस पूरे के पूरे जो अरे का जो ब्लॉक है उसका एड्रेस है, बेस एड्रेस है, राइट। तो ये बेस एड्रेस जाएगा। अब एड्रेस जाएगा तो वहां पे क्या होगा, एड्रेस को किसमें स्टोर करते हैं अपन, pointer में स्टोर करते हैं। तो ये बेसिकली क्या हो रहा है यहाँ पे, ये पहले के pointer में कन्वर्ट हो रहा है और उसके बाद में जा रहा है वहां पे, करेक्ट। यहाँ पे एड्रेस जा रहा है ना कि पूरा ब्लॉक जा रहा है, राइट। तो यहाँ पे इसका एड्रेस जा रहा है, तो यहाँ पे जैसे ही एड्रेस में कन्वर्ट होता है तो ये क्या होगा, डी के हो गया। डी के मतलब जब इसका अगर साइज कैलकुलेट करेंगे ना वहाँ पे, यहाँ पे मैंने यहाँ पे क्या किया, इसमें यहाँ पे रिसीव कर लिया इसको, यहाँ पे मैंने यहाँ पे इसको एज ए अरे रिसीव किया है बेसिकली, लेकिन ये एआरआर है ना, अगर इसका साइज कैलकुलेट करेंगे ना तो साइज ऑफ pointer देगा, क्योंकि ये क्या है, इसमें एड्रेस आया है, अरे का एड्रेस आया है इसमें, ना कि पूरा कंप्लीट अरे आया है। तो यहाँ पे मैंने साइज प्रिंट किया है एआरआर का, तो क्या होगा कि इस एआरआर का साइज है वो pointer के साइज होगा, राइट, ना कि पूरे कंप्लीट अरे का साइज। और यहाँ पे एड्रेस ऑफ एक्स है, राइट, ये अपन इस एआरआर में स्टोर करवा सकते हैं। जबकि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अपन अगर एआरआर में चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि एआरआर क्या है, कांस्टेंट pointer रहता है, अरे क्या रहता है, कांस्टेंट pointer रहता है। अगर यहाँ पे मैं कुछ भी इसमें दूसरा एड्रेस स्टोर करवाने की कोशिश करूंगा तो एरर दे देगा, लेकिन यहाँ पे this is allowed because here ARR is an pointer not an array. तो अभी आप यहाँ पे समझ गए होंगे कि ये जो एआरआर है ना वेरिएबल, ये pointer हो गया बेसिकली, और इसी को अपन अरे डी के बोलेंगे। तो यहाँ पे मैंने देखो इसको रन किया और इसका साइज प्रिंट किया, तो यहाँ पे जो साइज ऑफ एआरआर होगा ना अपना फर्स्ट वाला यहाँ पे, तो ये ये मतलब function में पास नहीं किया ना उससे पहले, वहां पे इसका साइज 24 बाइट है, राइट, क्योंकि यहाँ पे 6 एलिमेंट है।
राइट। तो यहाँ पे 24 बाइट है, लेकिन इसको जब function में अपन इसका साइज कैलकुलेट कर रहे हैं यहाँ पे, राइट, लाइन नंबर 134 पे, तो यहाँ पे इसका साइज 4 बाइट आ रहा है जो कि pointer का साइज है। तो इससे ये प्रूव होता है कि जब भी अपन Array को function में पास करते हैं तो वो एज एन pointer जाता है, एज एन एड्रेस जाता है, ना कि पूरा Array जाता है। और इसी को अपन Array Decay बोलते हैं कि जब भी अपन किसी Array को pointer में, अ, function में पास करेंगे तो वो पहले Array में कन्वर्ट होता है और उसके बाद में पास होता है। तो अपन ने अभी इसमें सिमिलरिटीज और डिफरेंसेस भी अपन ने देख लिए हैं।
Thank you for watching the complete video. Please video को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको अपडेटेड वीडियोज मिलती रहेगी, और कमेंट करके बताओ कि ये वाला वीडियो आपको कैसा लगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring.